चलो अब थोड़े अच्छे क्वेश्चन बना रहे हैं। आज की क्लास और कल की क्लास में क्वेश्चन ही क्वेश्चन है, कल और जाएगा cost of capital. Question number 44 पे आ जाइए सबसे पहले, क्वेश्चन नंबर 44, और ये एग्जाम का क्वेश्चन है, जनवरी 2021 में आया, 10 नंबर का क्वेश्चन आया। पढ़े देखो, the capital structure of P Q R limited, capital structure दे रखा, और अच्छी बात है कि एक जो चीज़ जो दिक्कत पैदा कर सकती थी वह है रिटेन अर्निंग, वो नहीं दिया। फिर तो कुछ भी पूछ ले, मार्केट वैल्यू बुक वैल्यू हम तैयार। डिबेंचर दिया, प्रेफरेंस शेयर दिया, इक्विटी शेयर दिया, तो इनके लिए हमको कुछ निकालना पड़ेगा, केडी, केपी और के ई, सिंपल। अब डिबेंचर के विषय में यहाँ बताया है रुपीज 100 पर डिबेंचर रिडीमेबल एट पार, सौ रुपए का डिबेंचर 100 में 2% क्या है फ्लोटेशन कॉस्ट, 10 साल है मैच्योरिटी, मतलब बड़ा वाला फॉर्मूला लगेगा। और मार्केट प्राइस पर डिबेंचर कितना है 110। ठीक, सबसे पहले स्टार्ट करें इस क्वेश्चन में फॉर्मूले का सोचे थोड़ा सा। तो 100 का कहीं रेट दिया है क्या, 10%, तो 100 का 10% इंटरेस्ट कितना हो गया 10, 1 माइनस टैक्स तो कर ही देंगे, कहीं ना कहीं तो टैक्स दिया होगा, दिया है 30%, तो 1 माइनस पॉइंट थ्री प्लस आर भी चाहिए, वो तो बोल रहा है साफ साफ एट पार, तो ये तो 100 आ जाएगा, माइनस फ्लोटेशन कॉस्ट माइनस करोगे कितना परसेंट, 2% इसका 100 का 2%, 110 का करोगे तो 108 कैसे आएगा, वन वन
One zero seven point eight.
मतलब 108 राउंड फिगर में बोल रहा है ऐसा। सवाल है कि 2% किसका माइनस कर, 100 का। तो अंडरराइटिंग जो कमीशन, अब तो अंडरराइटिंग पढ़ा है ना आपका, हाँ बोलो, पहले मुझे बताओ अंडरराइटिंग पढ़ा है क्या? अंडरराइटिंग पढ़ा तो होगा, गुड।
हाँ सर, पढ़े।
तो अंडरराइटिंग कमीशन फेस वैल्यू पे लगता है कि इश्यू प्राइस?
फेस वैल्यू दस, इश्यू कर रहे हैं हम पच्चीस रुपए में, तो कमीशन अंडरराइटर को जो मिलेगा वो फेस वैल्यू पे मिलेगा, दस रुपए पे मिलेगा कि फिर पच्चीस रुपए फेस वैल्यू पे। कि हम चाहे कंपनी चाहे पचास का बेचे, चाहे सौ का बेचे शेयर्स, चाहे एक सौ पचास का इश्यू करो, अंडरराइटर का उसमें कोई लेना देना नहीं, उसको सिर्फ फेस वैल्यू पे मिलेगा, है ना? अच्छा, कभी कमीशन का काम किए हो क्या? <laughs>
कमी सामने वाले को हाँ।
सेल करोगे उस पर? तो सच्चाई ये है कि यार कंपनी मार्केट प्राइस बढ़ाती है, इश्यू प्राइस बढ़ा देती है, अंडरराइटर पूरा मेहनत कर रहा है और कंपनी इश्यू प्राइस बढ़ाएगी तो भी उसको फेस वैल्यू पे मिलना है।
तो number
Number of shares, okay, number of shares, उसने जितने शेयर्स बेचा इनटू किससे करेंगे?
फेस वैल्यू
ठीक ठीक है, कल बात करेंगे। बुक किताब लेकर आप अपनी अकाउंट की बुक लेके आना, मैं बता दूंगा। आप ही ने मल्टीप्लाई किया है इश्यू प्राइस से, मैं आपकी कॉपी में बता दूंगा ये बात।
मैं तो पहले
हाँ। तो इश्यू प्राइस कितना है भाई साहब, कहाँ लिखा है?
मार्केट प्राइस
मार्केट प्राइस एक सौ दस, इश्यू प्राइस कितना है? चलो ना यार, जो समझ में नहीं आ रहा है उसको पढ़े ही क्यों आगे बढ़ते हैं। ठीक, कि हम इश्यू सौ रुपए में कर रहे हैं,
तो फेस वैल्यू वही।
अच्छा ये एज्यूम कर,
आप ऐसा बोल मार्केट प्राइस प्राइस एक सौ दस है तो इशू प्राइस भी इसके आसपास।
हाँ इसके आसपास ही होगा, तो कितना होगा? एक सौ दस। भाई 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 सुनो, मतलब आस पास सीधा इधर नीचे चले गए क्या? ये है सौ, ये है एक सौ दस। बताओ कि शेयर्स कितना, डिबेंचर कितने में इश्यू होगा? एक सौ दस। स्वाभाविक बात है यार, कभी भी चीजें इश्यू होती है तो किस पे होती है? मार्केट प्राइस पे, मार्केट प्राइस पे। तो रिडीमेबल सॉरी नेट प्रोसीड कितना आएगा? सीधी सी बात है, एक सौ दस में से माइनस करेंगे टू परसेंट तो कितना आएगा?
Point eight one zero seven point eight.
one zero seven. Actual में यही होता है, पर आईसीएआई ने यहाँ गलत किया है। और आईसीएआई ने बोले जो मार्केट प्राइस अगर अलग से दिया है, अलग से, देखो ये सेंटेंस यहाँ खत्म हो गया और मार्केट प्राइस अलग से दिया है, तो बोले भाई साहब ये हम इसलिए दे रहे हैं ताकि जब आप वो निकालोगे ना W A C C market में, तब काम आएगा। गलत है टोटली। पर एक क्वेश्चन अभी अभी के अटेम्प्ट में आया है जिसमें उसने एक सौ दस से किया, ठीक है, नहीं नहीं इसमें दो करोगे तो खेल खत्म।
अभी अभी अभी, क्योंकि ज्यादातर क्वेश्चन ये ए, आपके एफ एम का है जो नया आया है, और उसमें उन्होंने बात में 110 अलग से लिख रहा है ना, तो वो 110 को सिर्फ कहाँ यूज कर रहा है, मार्केट वैल्यू एट। तो हम भी वैसे ही करेंगे। इट मीन्स नेट प्रोसीड कितना आएगा, 100 माइनस फ्लोटेशन कॉस्ट, तो 2% किसका, 100 का, तो 98। सर बात है कि घुमा फिरा कर वहीं पहुँची हो, हाँ, लेकिन सारी बातें बताना जरूरी था, ठीक है। अलग से मार्केट प्राइस दिया होगा तो, अगर वो ऐसा बोलता 100 रुपए का डिबेंचर है इश्यूड एट 110 ऐसा कर बत-, तो वो तो क्लियर कर दिया हुआ है, या इश्यूड एट मार्केट प्राइस भी दिया तो भी क्लियर कर देती है। आगे बढ़े, चलो 100 रुपए प्रेफरेंस शेयर है, redeemable at par, 3% flotation cost, 10 साल का मैच्योरिटी है, मार्केट प्राइस अलग से दिया 108, काम आएगा उधर। इक्विटी शेयर 4 रुपए फ्लोटेशन कॉस्ट है, मार्केट प्राइस कितना है 25, फेस वैल्यू कितना है 10। फॉर्मूला पता है ना, डी वन डिवाइडेड बाय,
ज़ीरो प्लस
हाँ, तो 25 पर फ्लोटेशन कॉस्ट कितना है 4, 4 घटा के लेना 21, और एक्सपेक्टेड डिविडेंड दे दिया है 2 रुपए, और ग्रोथ भी रेट दे दिया है 5%। अब एक शब्द लिखा है और ये शब्द लिखकर और इंस्टीट्यूट ने ना, अब पढ़ के बता दो क्या लिखा है।
रिटेन अर्निंग नहीं।
The firm has a practicing of paying all earning in the form of dividend. मतलब जितना भी अर्निंग्स है सबकी सब डिविडेंड दे देता है, मतलब ग्रोथ। हाँ बोलो बोलो,
ग्रोथ
ऐसे ग्रोथ। वो सिर्फ ये बताने की कोशिश कर रहा था, ज्यादा ज्ञान दे रहा था इंस्टीट्यूट कि देखो ना रिजर्व नहीं है, वो इसलिए नहीं है कि ऐसा ऐसा किया, तो भैया ऐसा किया तो इधर का खेल खत्म हो गया ना, आप समझ रहे हो ना। वो बारीक किया नहीं समझ पाया जिसने भी पेपर सेट किया। ये सेंटेंस लिखने का मतलब उन्होंने खेल गड़बड़ किया। वो कॉन्सेप्ट क्या है, अगर आप जितना कमा रहे हो सबकी सब डिविडेंड दे दे रहे हो तो ग्रोथ आएगा कि नहीं? नहीं आएगा। जबकि ग्रोथ दिया है क्या? दिया है ना यार 5%। अब हम खुद ही फंस गए अपने कॉन्सेप्ट में। वो बोल रहा है कि सुनो मैं कुछ और ही बताना चाह रहा था, मैं बताना चाह रहा था कि देखो रिजर्व नहीं है उसकी वजह ये है, तो दिया है तो ले लेना, ज्यादा हम नॉलेज नहीं देंगे आईसीएआई, ठीक है। टैक्स का रेट कितना है, 30%, डब्ल्यू एस सी सी, और सिर्फ और सिर्फ मार्केट वैल्यू से। 10 नंबर का क्वेश्चन है, हिम्मत दिखाएँ। पहला क्या होगा, स्पेसिफिक कॉस्ट
वो आ रहा सेवन पॉइंट टू सेवन
7.27 के ई,
के डी के
ठीक। नहीं तो किसने कहा कि सही है, गलत भी तो हो सकता है। किधर डब्ल्यू एस सी सी पे पता लगेगा। सर आपके पास आंसर है क्या? हाँ तो मैं जब तक आंसर है ना मेरे पास स्कैनर, आंसर खोज के रखना। स्टार्ट करो आप।
सर ये आया था जनवरी 2021 में। कितना आ रहा था केडी?
Seven point two.
सोच लो। चलो मैं आंसर लिख ही देता हूँ। मैंने पहले ही बोला था कि सोच समझ के।
Twelve point
12.9% W S C ये मेरे पास यही आंसर है।
twelve point four K P का। हाँ वही तो twelve point four eight K P का।
मुझे तो फाइनल आंसर चाहिए। सबसे पहले अब मेरे पास आंसर मिल चुके हैं। पहला केडी का आंसर है 7.3% और केपी का आंसर है 12.5%।
फोर एट
ठीक है, इन्होंने राउंडेड अप कर रखा है। और केई का आंसर है 14.5%।
nine point five K D five percent
अच्छा, ग्रोथ बढ़ा दिया ना। हाँ, नीचे लिखा भी तो है बात की ग्रोथ नहीं लेना है।
fourteen point
14.5, चार रुपये माइनस कर देना, 21, 25 माइनस।
ठीक है, फाइनल आंसर है twelve point nine two percent आ रहा है बच्चे। अब ये वाला जो क्वेश्चन है देखकर बताओ क्या आपसे बन सकता, देख लेते हैं। नाइन परसेंट होमवर्क, इसका आंसर नहीं है मेरे, तो मेजोरिटी का जो आएगा ग्रुप में डाल देना प्लीज, जो पहले बनाएगा, चाहो तो ब्रेक में डाल देना।
सेम ही है।
और इसमें भी आपसे मार्केट वैल्यू पूछ रहा हूँ, ठीक है। Question forty one homework. Question number thirty eight, बेहतरीन क्वेश्चन। और क्वेश्चन नंबर थर्टी एट के साथ खास बात है, इसमें क्लियर कट चीज़ें दी हुई है, एक बार देख लेते हैं। You are required to determine the, uh, weighted average cost of capital किस कौन कौन से बुक वैल्यू वेट से भी और मार्केट वैल्यू वेट से भी। The following information is available. Present book value of the firm दिया है, कैपिटल सौ रुपए का एक आठ लाख, प्रेफरेंस शेयर सौ का एक है दो लाख और इक्विटी शेयर दस का एक है दस lakh. All these securities are traded in the capital market and recently price, ये मार्केट प्राइस दिया है। डिबेंचर का एक सौ दस अलग से अलग दिया है, और प्रेफरेंस शेयर का एक सौ बीस और इक्विटी शेयर का ट्वेंटी टू। और पैसों का अरेंजमेंट ऐसे होगा, बोल रहे सौ रुपए पर debenture redeemable at par, twenty years maturity, आठ परसेंट कूपन रेट है, चार परसेंट फ्लोटेशन कॉस्ट और सेल प्राइस सौ रुपए दिया, इश्यू प्राइस दे दिया, तो फिर तो मार्केट प्राइस क्यों दिया होगा, मार्केट वैल्यू वेट के लिए। डब्ल्यू एस सी सौ रुपये preference share redeemable at par, पंद्रह ईयर मैच्योरिटी है, टेन परसेंट डिविडेंड रेट है, पाँच परसेंट फ्लोटेशन कॉस्ट है, सेलिंग प्राइस सौ और इक्विटी शेयर दो रुपये फ्लोटेशन कॉस्ट है, सेल प्राइस है ट्वेंटी टू, तो बीस हो गया। Expected dividend at the end of year two share, anticipated growth rate है पाँच परसेंट। और ये देखो ये क्वेश्चन बन जाएगा पक्का,
हम्म।
होमवर्क दे दो। कूपन का मतलब होता है इंटरेस्ट, सौ रुपए का आठ परसेंट कितना होता है, आठ रुपए, ये हो गया इंटरेस्ट का अमाउंट।
इंटरेस्ट।
कूपन मतलब इंटरेस्ट अमाउंट और कुछ नहीं। हाँ, इंटरेस्ट यहाँ नहीं दिया है उसने, आपको यहाँ दे दिया, और चार परसेंट है फ्लोटेशन कॉस्ट। ठीक, होमवर्क दे दूं, होमवर्क।
Question number twenty eight, question number twenty eight और question number twenty, page number fifty seven. अच्छा क्वेश्चन है। और पॉइंट नंबर फोर तो बहुत ही अच्छा है। ये क्वेश्चन आपसे हंड्रेड गारंटी है कि नहीं बनेगा, ठीक है। ट्वेंटी एट चलो बनाते ट्वेंटी एट पढ़ते हैं, अच्छा क्वेश्चन। भाई डब्ल्यू एस सी सी निकालना, कौन कौन सा वेट दिया है, बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू। और बोले आप ज़्यादा दिमाग मत चलाओ, बोले हम निकाल कर देते उसको, आपको पूरा विश्वास है इंस्टीट्यूट को कि नहीं निकाल पाओगे, तो उसने बुक वैल्यू भी निकाल दिया, उसने मार्केट वैल्यू भी निकाल दिया, ठीक ठीक है। और खास बात सुनो, रिटर्न अर्निंग भी है, तो भगवान से बस प्रार्थना करना कि के ई और के आर एक जैसा हो, अगर नहीं हुआ तो फिर इसको बांटना पड़ेगा किस रेशो में, इस रेशो में, तो भी कोई दिक्कत नहीं। इक्विटी शेयर्स कोटेड 130 मार्केट में चल रहा प्राइस, और इश्यू कितने में कर रहे हो 125, और फ्लोटेशन कॉस्ट है पाँच, तो के ई और के आर अलग अलग आएगा। और फ्लोटेशन कॉस्ट पाँच रुपए किस पे निकालना है भाई, तो रुपया दिया है ना यार, तो क्यों टाइम पास कर रहा है। आगे बढ़ते, अगर परसेंटेज देता तो सोचते कि क्या करना, ये तो रुपीज में दिया हुआ। ओहो देखो ग्रोथ रेट का चक्कर, बोले during the previous five years dividend जो है वो इंक्रीज हो गया, दस से कितना हो गया सोलह पॉइंट वन जीरो फाइव, तो यहाँ ग्रोथ है। और dividend at the end of current year मतलब डी जीरो कितना दिया है सेवनटीन पॉइंट सेवन वन सिक्स, ठीक है, काम कर लेंगे ग्रोथ ग्रोथ निकाल के। पंद्रह परसेंट प्रेफरेंस शेयर फेस वैल्यू है सौ, रियलाइज हो रहा है एक सौ पाँच पर शेयर, मतलब रिडीमेबल
इशू एक सौ पाँच।
रिडीम हो रहा है।
नहीं, रियलाइज
रियलाइज यानी एक सौ पाँच।
इश्यू कर रहा है एक सौ पाँच पर इश्यू, रियलाइज पैसा मिल रहा है। आज company proposes to issue 11% 15% debenture, but the yield on debenture of similar maturity and risk class is 16% और 2% फेस वैल्यू। ठीक है, देख लेंगे, हाँ इसको इग्नोर कर देते, बात सही बोल रहे हैं। टैक्स का रेट है तीस परसेंट और सिर्फ और सिर्फ डब्ल्यू एस सी सी मांगा है, और किस कौन से वेट से, बोथ द वेट्स। तो पहला काम है, मालूम है क्या कर रहे हैं हम लोग, स्पेसिफिक कॉस्ट ऑफ कैपिटल।
स्पेसिफिक कॉस्ट
चलो कर, तो मुझे समझ में नहीं आया ना, एक बार शुरू तो करते हैं, समझ में आया। हाँ, बात की मुसीबत के लिए पहले से क्यों हम तैयार हुए, बाद में देखा जाएगा।
तो सबसे पहले स्पेसिफिक कॉस्ट निकाल, स्पेसिफिक, और इसमें सबसे पहले निकाल रहा हूँ P one P zero plus G. तो D one D one D G ही नहीं मालूम भाई, कुछ नहीं पता, तो चलो पहले जी निकाल लेते हैं। सर हम आपसे आगे चल सकते कि है हिम्मत, तो चलो। ग्रोथ रेट कितना डिविडेंड था भाई? दस रुपये, वन प्लस थ्री, कितने साल? पाँच साल, तो कितना हो गया? Sixteen point one zero five, ten percent. आप पे विश्वास।
Minus one
प्लस वन
equals
प्लस वन फिर इंटू इक्वल टू बारह बार, कोई बात नहीं, भूल गए। <laughs> ये सर आपको पता ये एक बार आए, ऐसा कई बार आएगा, कई क्वेश्चन में आएगा। हाँ प्लस वन,
किया था जब बताते हैं ना किसी को तो याद नहीं आता।
हाँ कोई किसी का, किसी का एग्जाम में नंबर इनके आसपास तो नहीं है ना? <laughs> खेल खत्म उसका।
करने में होता है क्योंकि
करेंगे सही, बताइए गलत।
टेन
नाइन पॉइंट जीरो नाइन को राउंडेड।
पॉइंट जीरो जीरो
से डिवाइड होगा।
फाइव है ना, जीरो है ना, टेन डी।
ये वो तो पास्ट का बता रहा है।
हाँ
डी जीरो तो बोले आप, हम बताते हैं ना डी जीरो, ये दिया डी जीरो अलग से।
उल्टा डिवाइड हो गया था क्या? तो उल्टा डिवाइड से भी बता सकता हूँ, मेरे पास है ट्रिक, पर मोर स्टडी मोर कंफ्यूज। तो सुनो, टेन परसेंट आ गया ये। डी जीरो ये तो दिया है, इसमें से कोई एक है, ठीक है। डी जीरो डी वन कितना लेना है? Seventeen point seven one six into one point one zero. P zero कितना लेना? फ्लोटेशन कॉस्ट माइनस करके एक सौ बीस, और ग्रोथ कितना? पॉइंट वन जीरो चल जाएगा। Twenty six point two four percent. आ, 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 रुको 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 रुको, खेल खत्म हो गया। पढ़ो sentence. Dividend is expected to be सत्रह रुपए डी वन। एक्सपेक्टेड शब्द लिख दिया ना यार, यार बेकार में करंट ईयर भी डाल देता, एक्सपेक्टेड भी डाल देता तो कौन। हाँ ये सही है। इधर कितना आएगा? एक सौ बीस प्लस तो कितना आ गया? Twenty six point
Four point seven.
Four point seven. अभी के आर भी निकाल लेते ना यार, जब इतनी मेहनत है। Seventeen point seven one six divided by एक सौ पच्चीस
Twenty four point one
plus point one zero, twenty four point. तो हमारा के ई हो गया, के आर हो गया, दोनों यूज कर। अभी क्या निकाल रहे हैं हम लोग? के पी। के पी के विषय में कुछ बोला है कि रिडीमेबल है,
Redeem
है ना, पंद्रह परसेंट प्रेफरेंशियल फेस वैल्यू सौ, रियलाइज एक सौ पाँच, कुछ बोला नहीं है तो ये इरिडीमेबल है, आई ही नहीं।
तो sir K P is equal to P D divided by N P into hundred.
Fourteen
Dividend है कितना? पंद्रह सौ का पंद्रह परसेंट पंद्रह डिवाइडेड बाय क्या कर देंगे? एक सौ पाँच। पंद्रह डिवाइडेड सौ पाँच। परसेंटेज फोर्टीन पॉइंट ठीक है। अभी और कुछ बचा है क्या? केडी अच्छा वो भी बचा है क्या? रिडेम्पशन का कुछ इन्फॉर्मेशन है कि हाँ ग्यारह साल लिखा है ना, जहाँ ग्यारह साल लिखेगा तो बड़ा वाला फॉर्मूला लगेगा। K D is equal to I one minus tax plus R V minus A divided by N और आर वी प्लस इंटरेस्ट बोलो। पंद्रह रुपए। मैं तो रुपीज लिख रहा हूँ। डिबेंचर कितने का है? कुछ ना कुछ तो एज्यूम करना पड़ेगा। कितना एज्यूम कर सौ रुपये फेस वैल्यू। हाँ भाई डिबेंचर के विषय में कुछ नहीं दिया तो सौ रुपये फेस वैल्यू में, फेस वैल्यू की मैं बात कर रहा हूँ। तो फेस वैल्यू का, और हम तो अच्छे से जानते हैं शेयर्स के विषय में कुछ नहीं दिया तो दस रुपया फेस वैल्यू, डिबेंचर के विषय में कुछ नहीं दिया सौ रुपये। तो सौ रुपये का पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट पहले इंटरेस्ट की बात करें तो कितना आ जाएगा? पंद्रह वन माइनस टैक्स का रेट, रिडीमेबल वैल्यू कितना? कुछ नहीं बोला है तो सौ, ये तो हमको मालूम फेस वैल्यू पे रिडीम्ड, माइनस नाइन्टी एट क्या चीज़ है?
I T M.
गुडविल में कैपिटलाइजेशन मेथड पढ़ा था क्या?
हाँ।
चलो। <laughs> चलो मैं दूसरे तरीके से बताऊँ। मैं कह रहा हूँ कि मैं अगर किसी शेयर्स को खरीदता हूँ, ठीक है सर, और मुझे पाँच पाँच रुपए डिविडेंड मिलेगा और पाँच साल तक मिलेगा, पाँच रुपये पाँच रुपये पाँच, कैश इनफ्लो आ रहा पाँच रुपये पाँच रुपये पाँच रुपये पाँच साल तक, और सर डिस्काउंटिंग रेट है टेन परसेंट, तो क्या प्रेजेंट वैल्यू निकाल सकते हैं? कैसे निकालोगे? हाँ निकाल कर बताओ। पाँच इंटू कितने साल का फैक्टर? पाँच साल का, तो ये आएगा three point seven nine, eighteen point nine five. अगर मैं बोलूँ पाँच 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 रुपए मिलेगा दस साल तक, तो प्रेजेंट वैल्यू निकाल सकते हो क्या? हाँ, किससे मल्टीप्लाई करोगे? दस साल के फैक्टर्स। बहुत सिंपल है, प्रेजेंट वैल्यू निकालना आपको आता है। मैं पाँच नहीं, मैं कहता हूँ मुझे हर साल मिलेगा पंद्रह पंद्रह रुपए, पंद्रह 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 पंद्रह, प्रेजेंट वैल्यू निकालो।
ग्यारह।
रुको मैं बता रहा हूँ, हमेशा मिलेगा, मिलते रहेगा मिलते रहेगा, परपेचुअल। हाँ हाँ बताओ, फैक्टर बताओ, करो ना यार, वन पॉइंट वन भाई करो seriously, one divided by one point one zero equal to किए तो पॉइंट नाइन जीरो नाइन आया, फिर इक्वल टू करो तो पॉइंट एट टू सिक्स, फिर इक्वल टू करोगे तो क्या धीरे धीरे कम हो रहा है, कभी ना कभी तो जीरो हो जाएगा, zero point zero zero zero, और उसको जीटी प्रेस करोगे तो मालूम है आंसर कितना आएगा, दस। कर लो, zero point zero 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 होना। बहुत बड़ा कैलकुलेटर तो नहीं है ना आपके पास? <laughs> पहुंच गए, पहुंचोगे पहुंचोगे पहुंचोगे,
अभी तो पहुंचेंगे।
सीख लो, ये फाइनल में जरूरत नहीं पड़ेगी। हाँ सर हमने प्रूव करके देख लिया। Nine point nine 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 मतलब दस, इसलिए तो मैंने दस लिखा। मतलब उसके बाद भी करोगे, करते जाइए, कोई दिक्कत नहीं, पर जीरो हो गया तो जीरो के बाद क्या होगा? मेरी मेरी बात समझना, मैं बहुत ज़्यादा फॉर्मूले ना अब आपको बताने के चक्कर में नहीं हूँ। अगर मैं आपसे बोल रहा हूँ पा पंद्रह इंटू दस करने से कितना जाएगा, एक सौ पचास। बस मुझे आंसर चाहिए, सोच समझ के बोलना। एक सौ पचास का मतलब क्या सर? प्रेजेंट वैल्यू। पंद्रह रुपए कितने साल तक मिलेगा? इनफाइनाइट। उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाला तो कितना आ गया, एक सौ पचास। अगर ये दस परसेंट नहीं होता, अगर ये बीस परसेंट होता तो आंसर क्या आता?
तीस।
वाओ, पक्का?
तीन। हाँ।
अगर बीस नहीं आया,
आंसर मेरे को लगा
हमें हमने मैं फैक्टर की बात कर रहा हूँ, फैक्टर क्या आएगा?
बीस।
बीस ना? चलो तो अब ऐसा है, अगर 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 बीस आ गया तो जहाँ बोलोगे वहाँ पार्टी, और अगर कुछ और आया तो मैं पार्टी लूँगा। जो ठीक <laughs> कर लो, one divided by one point two zero equal to करो, करते जाओ करते जाओ करते जाओ करते जाओ,
तो दस आए।
कैलकुलेटर खराब हो
हो जाने दो, पाँच आएगा, बिल्कुल सही। हम्म, स्वाभाविक बात है ना यार, सिंपल सी बात थी, कॉमन सेंस। पाँच ही आएगा,
हाँ फोर पॉइंट
तो जितना परसेंटेज बढ़ता जाएगा वो कम होता जाएगा।
पाँच नहीं, हम ऐसा करते ही नहीं है। हम क्या करते हैं, हम बोलते हैं यार ये अगर मैं ऐसा कैलकुलेटर एग्जाम में चलाऊँगा तो वो जो पेपर घूम रहा है ना, वो क्या हो गया, हो क्या रहा है भाई, दिक्कत ये है कि कर क्या रहे हो? उसको भी समझ में नहीं आया कि ये बच्चा पागल हो गया, पेपर खराब आया, कुछ ना कुछ तो सोचेगा। मैं, मैं ये कह रहा हूँ, हम डिवाइडेड बाय टेन परसेंट कर दे, आंसर कितना जाएगा, एक सौ पचास, अगर दस परसेंट रेट है तो। और पंद्रह डिवाइडेड बाय पांच परसेंट करे, नहीं कितना बीस परसेंट रेट लिया था, बीस परसेंट लिया था, पंद्रह इंटू फाइव करने की अपेक्षा सीधा, तो सर सीधा डिस्काउंटिंग रेट से कर देते हैं।
सेवेंटी फाइव।
यस, जीपी सीरीज करके होता है ए बाई आई, कभी सुना है मैथ्स में?
हाँ जी।
GP series A by I, capitalisation method याद है? एवरेज सुपर प्रॉफिट करते थे, डिवाइडेड बाय रेट से करते थे, कैपिटलाइजेशन रेट वो क्या करते थे, प्रेजेंट वैल्यू निकालते थे। आप प्रेजेंट वैल्यू ही निकालते थे।
अभी तो बोले कंपनी की औकात।
आप, आप क्या निकालते, फ्यूचर में जो प्रॉफिट मिलेगा। पहली बात, एवरेज प्रॉफिट का मतलब पास्ट का प्रॉफिट कि फ्यूचर का प्रॉफिट?
पास्ट। एवरेज ना पास्ट का रहता है।
एवरेज का
हम्म, मैं, मैं रुक, रुका हूँ, पहले तो वो क्लियरिटी हो जाए। एवरेज प्रॉफिट मतलब पास्ट का कि फ्यूचर का? फ्यूचर का बच्चे, फ्यूचर का। पास्ट का प्रॉफिट,
नहीं।
एवरेज का मतलब फ्यूचर हुआ, पास्ट का तो आपको हर साल का प्रॉफिट पता है ना, उसका एवरेज कर रहे हो मतलब क्या कर रहे हो, फ्यूचर का प्रॉफिट।
नहीं वो वैसे रहता ना एवरेज प्रॉफिट निकालते थे।
हम्म,
फिर उसको नंबर ऑफ ईयर्स क्या रहता था? हाँ नंबर ऐसे कुछ रहता था। परचेज रहता था। तो गुडविल निकलता था।
हाँ तो एव-, वो नंबर ऑफ ईयर परचेस मतलब फ्यूचर का परचेस, फ्यूचर का ईयर की पास्ट?
वो वो वैसे रहता था ना कि जो एवरेज प्रॉफिट है जैसे मैं आपसे आपकी गुडविल ले रही हूँ तो आपने मेहनत की होगी तो वो आपके पास्ट की मेहनत
जाने रहा हूँ मैं, वापस आता हूँ। मैं भी यहाँ क्या कर रहा हूँ, ये कब मिलने वाला है सर, ये फ्यूचर में पैसा मिलने वाला है, उसका प्रेजेंट वैल्यू। वापस सर क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन में एक समस्या है कि डिबेंचर का मार्केट प्राइस नहीं दिया है।
कुछ तो दिया है। बोलो मुझे हर साल कितना कितना मिलेगा? सर पंद्रह पंद्रह रुपए, फिफ्टीन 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 फिफ्टीन। अब यहाँ इंस्टीट्यूट ने एक ऐसा एजम्पशन लगा रखा है, मजबूरी है मेरी, उनका ये कहना है यार कि अगर सिमिलर डिबेंचर की बात करो, सिमिलर डिबेंचर, तो वहाँ डिस्काउंटिंग रेट कितना चल रहा है? सोलह परसेंट। तो बोले आप एक काम करो, सोलह परसेंट से डिस्काउंटिंग करो और इस डिबेंचर को परपेचुअल मानो, बिल्कुल गलत है। पंद्रह रुपए, पंद्रह रुपए, पंद्रह रुपए, पंद्रह रुपए कब तक मिलेगा? ग्यारह साल नहीं, परपेचुअल मिलेगा। हाँ वो बोल रहा है। तो सोलह परसेंट से डिस्काउंटिंग करो, आंसर कितना आ रहा है?
Ninety three point seven.
Ninety three point seven five. काश ये क्वेश्चन सिर्फ स्कैनर का होता ना या एग्जाम का होता ना, तो बोलता गलत है मत करो। ये बुक का क्वेश्चन। और कहाँ गए आपका मॉड्यूल? इसका क्वेश्चन, नया मॉड्यूल का क्वेश्चन। कुछ तो सुधार दे, पर नहीं सुधारा। तो सर कहना क्या चाहते हो? कहना है कि ऐसा ही करना पड़ेगा। ये वाला क्वेश्चन है इसी टाइप का ये, हाँ, ठीक है सर समझ में आ गया। आपको वैसे ही करना पड़ेगा जैसे मैं करवा रहा हूँ, इसमें चेंज नहीं। इनफाइनाइट मान के, ये देखो पंद्रह डिवाइडेड बाय सोलह परसेंट, इनफाइनाइट मान के उसने क्वेश्चन किया, गलत है पर चलो रटना पड़ेगा क्वेश्चन। हाँ जी नाइन्टी थ्री, हाँ जी इसको रटना पड़ेगा। मैं कुछ अगर आप मेरे हिसाब से करोगे तो नंबर नहीं मिलेगा।
तो अगर अपन
हाँ हाँ भाई, अगर, अगर ये दिया है ना यार, इस इंफॉर्मेशन का यूज तो करना पड़ेगा आपको। ठीक, वैसे आपका दिमाग क्या चलता है, डिबेंचर का तो दिया नहीं है तो नेट प्रोसीड क्या मान लेते हैं, सौ, वही तो करते ना यार, मैं भी वही किया था, पर इसका यूज करना पड़ेगा, दिया है। ओके, तो केडी निकालने का फॉर्म, केडी नहीं, हमें तो क्या निकालना है, हमें तो वैल्यू ऑफ डिबेंचर निकालना है, मतलब हमें क्या निकालना है, नेट प्रोसीड्स ऑफ डिबेंचर। तो बोलो हर साल कितना आएगा? नेट, पहले वैल्यू निकाल ले, वैल्यू इस हर साल आएगा पंद्रह, और उसको डिस्काउंटिंग कैसे करेंगे, सोलह परसेंट। आंसर कितना आ गया? तो ये है market price of debenture ninety three point seven five, this is market price. हम निकाल सकते हैं केडी, पहले नेट प्रोसीड बोलो कितना है, दो परसेंट फ्लोटेशन कॉस्ट माइनस करो, किससे माइनस कर दिया, फेस वैल्यू से माइनस कर, तो Ninety one point seven. हाँ कुछ कहना चाह रहे थे? Ninety one point seven five ये लिया है। सर अगर आप होते तो आप क्या करते ये भी बता दो। अगर मैं होता ना, मैं इस इंफॉर्मेशन को यूज करता, वैल्यू तो भी निकालता, लेकिन मैं ग्यारह साल की निकालता। ग्यारह साल तक जो इंटरेस्ट मिलेगा और जो रिडीम्ड होगा उसका प्रेजेंट वैल्यू। सर मेरे हिसाब से नहीं चलेगा इंस्टीट्यूट। हाँ जी, अगर ना थोड़ा सा भी ना इसमें चेंज कर देता ना तो मुझे मजा आता, पर चलो गलत ही।
तो इसमें एन
इस, इसमें जब बनाएँगे केडी, हाँ वो तो हमको इलेवन ही लेना पड़ेगा। चलो निकाले केडी, केडी कहीं निकाल रहा था क्या यार मैं? हाँ सौ माइनस डिवाइडेड बाय इलेवन और सौ plus ninety one point seven five divided by two into hundred. Answer बोल दीजिए इलेवन पॉइंट सेवन। बस यही था। अगर इस क्वेश्चन में आपको लास्ट में अगर कुछ देखना पड़ेगा ना तो वो सिर्फ और सिर्फ डिबेंचर का देखना पड़ेगा, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर इसको आप एग्जाम से पहले नहीं देखोगे तो नहीं कर पाओगे। बस स्पेसिफिक कॉस्ट हमको चाहिए था, निकल गया। अब हम डब्ल्यू एस सी से निकालते, सबसे पहले किससे खत्म करें? बुक वैल्यू। चलो निकालते बुक वैल्यू से। के ई और के आर अलग अलग है तो आपको दोनों चीजें अलग अलग लिखनी है, इक्विटी अलग लिखना, रिटर्न अर्निंग अलग। और बुक वैल्यू निकाल कर दे दिया तो वो लिख लीजिए बुक वैल्यू।
ना आया? हम्म। स्पेसिफिक कॉस्ट लिख लिया, वेट लिख लिया, वेट इंटू स्पेसिफिक कॉस्ट कर लीजिए।
तो वो
वो इसमें नहीं, जब मार्केट वैल्यू वेट निकालें तब।
इसमें मार्केट वैल्यू में आएगा ना।
एक आंसर आया twenty seven point zero one, आगे और आप कीजिए। आंसर मैं ठीक कर रहा हूँ, अभी तक आंसर आ रहा है twenty two point one three, और मुझे पीछे से बहुत उम्मीद है आंसर, आंसर चाहिए। Twenty two point one three final. Market value में याद रखना, इसको बांट देना किस रेशो में, इसको बांटना इसमें और इसमें, इस रेशो में बांट। फोर हंड्रेड इंटू दो सौ चालीस डिवाइडेड बाय तीन सौ।
जब आप मार्केट वैल्यू निकालोगे ना तो यार इसको तो इक्विटी अलग से लिखना पड़ेगा और रिजर्व एंड सरप्लस अलग से लिखना ही पड़ेगा, के ई अलग है के आर अलग है, तो इसको बांटना ऐसे यार 400 लाख है टोटल, तो ये दोनों मिलाकर है, इन दोनों को टोटल करें तो 300 हो रहा है, तो इसमें इक्विटी का हिस्सा 240 बाय 300 और रिजर्व का हिस्सा है 400 इंटू सिक्सटी बाय तीन सौ, यहाँ लिख लेना, यहाँ लिख लेना आगे के ई और के आर. फाइनल आंसर इसका कितना आ रहा है?
Twenty point six.
Six six,
Six two.
Okay six three, twenty two point six three कितना चलता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री दिख रहा है आपको? क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, यही वाला क्वेश्चन जो अभी बनाया ना, कल मैं कहूँगा चलो बनाओ ना तो भी गलती हो जाए। चैलेंज, ठीक, हाँ यही सेम टी सॉरी जो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है ना, ये आपका बुक का क्वेश्चन है, F M module T Y K five, page number four point four six.
Same ना।
तो प्लीज क्योंकि, अ, मॉड्यूल का क्वेश्चन है तो एक बार देख लेना। हाँ जी होमवर्क ही देंगे, सेम क्वेश्चन। अ, एक आंसर है seventeen point two nine percent, ये है बुक वैल्यू वेट, और मार्केट वैल्यू वेट आ रहा है seventeen point five one percent. Seventeen point two nine और सेवनटीन पॉइंट फाइव वन। अब मेरे पास क्वेश्चन खत्म।
यहाँ नहीं है ना, ठीक है, तो ब्रेक है पाँच मिनट का। अच्छा ज़्यादा ले लो और उसके बाद फिर हम आगे बढ़े। चलो जी क्लास स्टार्ट करें हम लोग। और पहला क्वेश्चन, और ऐसे क्वेश्चन रहेंगे जो ऐसा लगेगा कि यार ये तो हमसे वैसे हो सकता है, मैं लगेगा होमवर्क देते जाऊँगा। पर ये वाला क्वेश्चन बनाने का मन था, पाँच नंबर का क्वेश्चन आया था। पाँच नंबर के लिए टाइम कितना है हमारे पास? पाँच इंटू वन पॉइंट एट, नौ मिनट। पढ़े एक बार। Capital structure of B limited दे रखा है, ट्वेल्व परसेंट छः हज़ार डिबेंचर है, सौ का एक है छः लाख। क्या इस क्वेश्चन में रिटर्न अर्निंग है? हाँ। और चार हज़ार पाँच सौ इक्विटी शेयर है, सौ का एक। Currently market value of debenture कितना दिया है? एक सौ दस। और इक्विटी शेयर्स कितना दिया है? एक सौ अस्सी। और इक्विटी शेयर होल्डर का ये दे रखा है ट्वेंटी फोर। क्या चीज़ है भाई, क्या है
डिविडेंड इतना यानी जो
मतलब डिविडेंड सौ रुपये का ट्वेंटी फोर परसेंट ये के ही दिया है। और टैक्स का रेट कितना दिया है? Thirty percent. W A C C निकालना on the basis of market value. K D तो निकाल ही सकते हो, एक बार के डी निकालो। क्या के के आर और के ई एक जैसा आएगा?
हाँ हाँ फ्लोटेशन
हम्म, eight point four correct answer है। वैसे तो ये लग रहा था कि के ई होना चाहिए, कॉस्ट शब्द है, पर ये डिविडेंड है, डिविडेंड रेट। चलो आपने क्या बताया, केडी निकाला था शायद आपने एट पॉइंट फोर परसेंट। दूसरा ग्रोथ नहीं दिया तो नहीं दिया है, कोई दिक्कत नहीं। डिविडेंड रेट फेस वैल्यू है सौ, सौ रुपए का ट्वेंटी फोर परसेंट होता है ट्वेंटी फोर रुपीज। ग्रोथ नहीं दिया तो नहीं लेंगे। चौबीस हो गया हमारा डी वन, डी वन और डी जीरो जब ग्रोथ ही नहीं है तो सब डी वन एक ही है।
Thirteen point
Thirteen point three three correct answer.
ग्रोथ रेट नहीं है, इसका मतलब जो चौबीस रुपए है वो डी जीरो ले लो चाहे डी वन ले लो, कोई फर्क नहीं। तो के डी मालूम हो गया, के ई मालूम हो गया, डब्ल्यू सी सी तो हो जाएगा। नंबर ऑफ डिबेंचर्स को मल्टीप्लाई किससे करोगे? मार्केट प्राइस, मतलब मल्टीप्लाई किससे करोगे? एक सौ दस। और नंबर ऑफ शेयर्स को मल्टीप्लाई किससे करोगे? मार्केट प्राइस। मार्केट प्राइस कितना है? एक सौ अस्सी। और इसको मल्टीप्लाई इससे हो जाएगा और ये इससे हो जाएगा। निकालिए डब्ल्यू सी सी। के आर भी इतना ही आएगा, पर के आर जब इतना ही आएगा तो हम सेपरेट निकाले क्यों, इसको उड़ा देते हैं, इसको नहीं लेंगे। ये कब आता? जब अलग अलग होता, जब के ई और के आर अलग अलग आता, नहीं लेंगे। फाइनल आंसर है यार इलेवन पॉइंट, मतलब टेन पॉइंट सेवन सेवन दिया है इन्होंने ना, दो अल्टरनेटिव से कर रखा है, सुनोगे ध्यान से। पहला अल्टरनेटिव ये कर रखा है कि ये जो हमारा केडी आया ना इतना आया। दूसरा अल्टरनेटिव भी कर रखा है कि भाई आप ऐसे भी कर सकते हो, तो चिंता वाली बात नहीं। एक मन में मेरे भी आया था, सौ रुपए का बारह परसेंट कितना होता है? बारह। और फिर क्या होता है? वन माइनस टैक्स, टैक्स कितना है? पॉइंट थ्री जीरो। और नीचे क्या लेते हैं? एक मन ये भी करता ना यार मार्केट प्राइस ले लेना चाहिए, तो ये भी सही है, ये भी सही है, दोनों ही सही है, दो अल्टरनेटिव से उसका। जिसने ऐसे कर रखा उसका भी आंसर दे दिया टेन पॉइंट सेवन सेवन, और बाकी आपका कितना आ रहा है? Eleven point. अब दोनों अल्टरनेटिव से कर सकते हैं, पर फिर भी मैं बोल रहा हूँ अगर मुझे अब मिलता मौका तो मैं ऐसे ही करता। मैंने कहा कि वो मेरे हिसाब वो गलत है, मैंने ये भी कहा था कि यार वो आई सी ए आई कर रहा, अगर मैं होता तो मैं मार्केट प्राइस ही लेता, लेकिन इस बार तो मेरी लॉटरी लग गई। उन्होंने ऐसे कर रखा है, ऐसे भी कर रखा है, ठीक है।
सेवन पॉइंट
हाँ हाँ, सेवन पॉइंट सिक्स थ्री वो आएगा आपका केडी।
देखो देखो मेरी बात समझो, वो स्पेसिफिक क्वेश्चन आपको याद है जिसमें आपका सब दे देता है और मार्केट प्राइस अलग से लिखा रहता है, उसमें तो आपको फेस वैल्यू मान के करना है। ठीक, इसमें हाँ तो मैंने कब कहा लिए है ना भाई, ऐसा किया है, आप ले सकते हो, आप हमेशा फेस वैल्यू लीजिए। हाँ तो सही है ना, सही है, सही है, ठीक है। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पढ़े। Following are the information of TT limited. EPS दिया हुआ तो डीपीएस भी दिया है, dividend per share, D one है कि डी जीरो, ग्रोथ रेट भी दिया है, डी जीरो की डी वन, आईसी है ना, दोनों ले रखा है। आपका दिल करेगा तो डी जीरो ले लो, आपका दिल करेगा तो डी, पर डी जीरो, डी जीरो लेते हैं ना यार, थोड़ा एक्स्ट्रा काम करते हैं। ग्रोथ रेट दे रहा है छः परसेंट, करंट मार्केट प्राइस कितना दिया एक सौ बीस। इससे तो कुछ निकल सकता है, और इससे क्या निकलेगा हमारा के टैक्स का रेट है तीस परसेंट। ये मार्जिनल कॉस्ट का है। आपको कितने पैसों की जरूरत है? तीस लाख। याद करो कल एक क्वेश्चन किया था, तीस लाख और डेट इक्विटी कितना है, कितना रखना, टू इस टू वन, मतलब डेट से कितने पैसों की व्यवस्था करना और इक्विटी से कितने पैसों की। तीस लाख को बांटिए, बीस लाख का अरेंजमेंट कहाँ से होगा, डेट से, और दस लाख का इक्विटी से। कभी स्लैब रेट समझते हो ना, ऐसे डेट वाला बोले हम ऐसे उठाएँगे, शुरू में पैसे कितना, कितने की व्यवस्था करना आपको, डेट से, डेट से, डेट से बीस लाख। तो बोले शुरू में पांच लाख पे दस परसेंट इंटरेस्ट लगेगा, पांच से ऊपर दस लाख पे नौ परसेंट और दस से ऊपर आठ परसेंट। बीस लाख पे इंटरेस्ट निकालो जरा, बीस लाख पर इंटरेस्ट निकालिए। मैं भी तो देखूं कितना टैक्स पड़ा है।
वन सेवन
एक आंसर आया one seven five triple zero. पांच लाख पे दस परसेंट, पांच से केडी निकालो, कितना इंटरेस्ट लग रहा है, one minus tax divided by बीस लाख।
हाँ ना यार, ये टोटल कितने पे है? बीस लाख पर। इसमें वन माइनस टैक्स अलग कर देना बस। ये इंटरेस्ट है ना भाई, interest one minus tax divided by net proceed, ऐसा करते थे।
Six point one one two five.
Six point one two five. तो कर लिखवाओगे ना? हाँ
वन सेवन ट्रिपल
हाँ जी सही है, मैं लिखवाऊँगा इसको अच्छे से।
के ई Eleven
Six point one two five KD निकाल रहे थे, अब इसको अच्छे से करवाऊँगा। अभी तो बस पढ़ रहे हैं हम, क्वेश्चन पढ़ रहा है, आपको लिखना नहीं है, मैं लिखवाऊँगा इस क्वेश्चन। क्या रिजर्व एंड सरप्लस है? नहीं है। सबसे पहले बताइए कि पैटर्न क्या होगा फाइनेंस से, पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से हुआ, कितना कितना होगा, वही बताना। तीस लाख लिख देंगे, तीस लाख में से बीस लाख, इस तरह से लिखना। फिर post tax average cost of additional debt six point one two five percent, वो निकालेंगे। फिर के ही निकालना है, वो भी निकाल लेंगे। जब दोनों निकल गया तो फिर क्या निकालना है? डब्ल्यू एस एस कौन सा, वो अभी निकालेंगे, निकाल रहे हैं, निकाल रहे हैं। आओ तो सबसे पहले क्या करें, पैटर्न बताएँ, पैटर्न ऑफ फाइनेंस। कितना रुपए लग रहा रिक्वायरमेंट? तीस लाख, तीस लाख पहले क्यों नहीं बोला? तीस लाख। इक्विटी से पैसे कितना है? ये आएगा तीस lakh into one by three, दस लाख। और रेट्स तीस lakh into two by three, तीस लाख। दो नंबर मिल गए आपको। हाँ जी, अभी क्या करना है? केडी, हाँ केडी। चलो point number B, cost of debt. पहले इंटरेस्ट का अमाउंट कैसे निकाला था मैं नहीं जानता। पाँच लाख पे कितना? दस परसेंट, ठीक है भाई। दस लाख पर तो कितना आ गए? एक लाख पचहत्तर। ठीक, अब क्या निकाल रहे हैं हम लोग? केडी। इंटरेस्ट मालूम है हमको one lakh seventy five thousand. Tax का रेट हमको पता है one minus point three zero. Total ये इंटरेस्ट कितने पे देना पड़ रहा है हमको? बीस लाख, है ना, into hundred, six point one two five. ये तो बी हो गया। सी में कुछ मांगा था क्या? यही डिविडेंड को क्या माने थे? टी जीरो कितना? इसी एजम्पशन से काम कर रहे हैं हम। K E is equal to D one zero plus G. Growth कितना था? टी जीरो कितना? इलेवन पॉइंट कटवा दिया सुधारे, खतरनाक है, मैं पहले ही बोला। कुछ बोला नहीं है तो कैसे निकालोगे अगर कुछ नहीं बोला?
एडिशनल
हाँ, उसमें तो सोचना क्या, उतना ही पैसा चाहिए हमको। पॉइंट नंबर डब्ल्यू एस कितना आया था केडी? और के ई कितना आया था? Eleven point.
एट फाइव या एट, ठीक है। तो सिंपल है, वेटेड एवरेज आप टेबल बना के भी कर सकते हो, ऐसा भी कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स एक बार रीड करते हैं, देखते क्या हमसे हो सकता। क्वेश्चन नंबर ईपीएस दिया है, डिविडेंड पे आउट रेशियो दिया रखा तो डिविडेंड पे आउट रेशियो जो दिया है, हाँ, ग्रोथ रेट निकालने के काम आएगा। मतलब नहीं भाई हम दे रहे हैं ना, ग्रोथ रेट दे दिया। डिविडेंड तो निकाल सकते हो ना, चार का पच्चीस परसेंट के एक रुपए क्या है ये?
एक।
गुड, ऐसा बोलो कि किसी को समझ में ना आए, डी जीरो के डी वन <laughs>
डी।
जो बोलोगे। हाँ हम डी जीरो ही करेंगे, ठीक है, डी जीरो वन। डिविडेंड बोलकर काम खत्म कर दिया। <laughs> मार्केट प्राइस मतलब ये हो गया P zero, rate of tax दिया है, ग्रोथ रेट दिया है। अब पैटर्न तो कुछ दिया नहीं है, पर ये बता रहा है कि दस लाख रुपए की जरूरत है, मतलब
दस में से
कॉस्ट ऑफ डेट कितना है, ten percent before tax up to two lakh, मतलब दो लाख तक दस परसेंट और पंद्रह परसेंट उसके ऊपर, और फिर जो भी आएगा इंटरेस्ट का अमाउंट उसको आफ्टर टैक्स कर लेंगे, और after tax cost of equity है और वो निकालना है, और साथ में डब्ल्यू एस एस सी निकालना है, हो जाएगा ये क्वेश्चन। इसका आंसर लिख लो ten point eight two percent, ten point eight two percent. ये नहीं कर पाओगे, तो आसान हो। Question number thirty two, question number thirty two.
The following details are provided by the GPS Limited. Equity share capital दिया है <clears throat> बारह परसेंट प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, पंद्रह percent redeemable debentures, ten percent convertible debentures, cost of equity, wow यही दे दिया है, ज़्यादा दिमाग नहीं चलाना। टैक्स का रेट दिया है, आपको डब्ल्यू सी सी निकालना है और आपको ऐसा लग रहा है कि हमसे बन जाएगा। पाँच मिनट का टाइम है। नहीं, किसने कहा ऐसा? अभी सुनो, ये आपके मॉड्यूल का क्वेश्चन है टी वाई के टू, पेज नंबर 4.44, और इसका आंसर अभी नहीं बता रहा हूँ, बनाने के बाद बताऊँ। ठीक, वाह, बना लिया तो <laughs> कुछ भी करो, उल्टा सीधा गुना भाग प्लस माइनस। आप चाहो तो मैं के ही बता देता हूँ, 16.3 रिडीमेबल डिबेंचर दिया है, पर और कुछ नहीं दिया, कोई ईयर नहीं दिया, कुछ भी नहीं दिया। भाई एग्जाम में क्वेश्चन आया है, मैं नहीं जानता कैसे कर रहे, पर करो। पाँच नंबर।
हाँ, तो चाहिए।
मतलब हद कर दिए। देखो 12 लाख का 12% निकाला, आंसर आप बताओ।
एक
नहीं नहीं करेक्ट, हाँ जी <laughs> पक्का क्लास के बाद।
सही है। सर मेरा केडी पे आया है।
<laughs>
ये तेरे से पहले मेरा आया था।
ये कर लेते हैं।
तो इसका मतलब समझ रहे हो ना यार, कुछ था ही नहीं क्वेश्चन। अब उसने जोश में दे दिया ना यार, पर कुछ दिया नहीं है तो क्या करोगे? इसका मतलब यार के दिया हुआ था कितना, 16 पॉइंट, और केडी का फॉर्मूला है I one minus tax, कुछ करना ही नहीं था। तो सर पहला वाला का आ गया पंद्रह वन माइनस पॉइंट थ्री, और दूसरे वाला का कितना आ गया ten one minus point three, तो सात परसेंट, और इसका कितना आ गया था टेन पॉइंट फाइव परसेंट। और सर केपी कितना है, बारह के बारह लिख देना, कुछ नहीं दिया है तो बस, और डब्ल्यू सी सी निकाल लेना। सर कहाँ हमने कितने बड़े बड़े क्वेश्चन किए थे। हाँ टेबल बनाकर।
फाइनल आंसर है थर्टीन पॉइंट फाइव टू। अच्छा, वेट वेट की वजह से अंतर आ सकता है। बाकी आ, आपके बुक में आंसर दिया है thirteen point nine nine. T Y के कौन सा था? टू। अच्छा, वेट वेट में गड़बड़ हुआ होगा। Point six one nine, point one one four, point one nine zero, point zero seven six. हाँ, point one three nine nine, thirteen point nine nine.
तो मैथमेटिक्स ten plus करते गए।
अच्छा, डब्ल्यू एस सी सी जो मल्टीप्लाई किया होगा ना, उसकी वजह से।
हाँ उसके
वाह, अच्छा इंस्टीट्यूट बोलता है सुनो ना, हमने गलती से रिडीमेबल लिख दिया था, बाकी इन्फॉर्मेशन नहीं है तो फिर आप ना सीधा सीधा लिख ले लेना। भाई लिखा ही क्यों रिडीमेबल, कितना प्यारा ब्रैकेट में भी बता देता गलती हो गई थी करके। नहीं ये तो बहुत ही गलत बात है, लिखना ही नहीं चाहिए ना यार ऐसे में बच्चे। इसकी वजह से आप परेशान हुए काफी कुछ तो, और वो बस एक नोट करके खत्म कर दी। ये सब यूट्यूब में डलेगा, इंस्टीट्यूट भी सुनेगा, कौन था वो बच्चा जो बोल रहा। Thirteen point nine nine. Question number thirty five, question number thirty five. मुझे पूरी उम्मीद है कि इसमें तो कम से कम गलती नहीं। एक बार पढ़ते। दो लाख शेयर से दस का एक है, बीस लाख। इस क्वेश्चन में रिजर्व एंड सरप्लस है, बारह परसेंट प्रेफरेंस शेयर है, nine percent debenture. Market price equity share का कितना है? तीस, और डिविडेंड दिया है तीन रुपए, तो ये डी जीरो है कि D one?
Next
D one. Growth rate दिया है सात परसेंट और फोर्टी परसेंट हो गया tax rate. You are required to calculate W S C C कौन से से? Market value. फिर मैं नहीं हूँ और कोशिश करना आपस में डिस्कशन कम करो।
सबसे पहले अगर किसी का के ही निकला होगा तो के ही बता दोगे? चलो ये तो सभी का सिक्योरिटी का। अब मेरे ख्याल से क्या फ्लोटेशन कॉस्ट वगैरह कुछ दिया है? तो रिजर्व को काट ही देता हूँ, टेंशन नहीं खत्म। रिजर्व कट हो गया। और इसके अलावा यार बाकी तो कुछ नहीं है। प्रेफरेंस शेयर है बारह और कुछ भी नहीं दिया है, तो फिर केपी कितना लेना पड़ेगा हमको? बारह ही लेना पड़ेगा, ठीक है। और इंटरेस्ट है नाइन परसेंट, तो बोलो केडी कितना आएगा?
Five point
Five point four zero percent. इतना तो अब समझ में इतना तो फाइनली नहीं, मुझे नहीं मालूम, इसमें मेरे पास आंसर नहीं है अभी।
मैं निकालती हूँ।
बिना टेबल बनाए ऐसे करता मैं, बीस लाख इंटू सत्रह, नहीं ये तो मार्केट वैल्यू है, आपको तो मार्केट वैल्यू निकालना ही पड़ेगा। ओहो, आपने इससे कर लिया क्या? ठीक। तो, तो ये आपके साथ धोखा हो सकता है एग्जाम में कि आप बुक वैल्यू से बना लो। थर्टीन पॉइंट जीरो। हाँ नहीं, स्पेसिफिक कॉस्ट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो बी-, दो लाख इंटू दो लाख इंटू तीस, तो बोलो कितना? साठ लाख। और ये तो दस और तीस ही लेना पड़ेगा, दस लाख और तीस लाख, बाकी कर लोगे। फाइनल आंसर कितना आ रहा है?
thirteen point.
Thirteen point. हाँ, और ऐसे क्वेश्चन नहीं बनते ना, दिक्कत ये है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। हाँ जी, ये क्वेश्चन तो बनाएंगे, ये होमवर्क नहीं दे रहा हूँ, ये क्वेश्चन बना रहे थे, पढ़ते हैं। The following is the capital structure of Siemens Company Limited. Equity share capital दिया है, ठीक है, प्रेफरेंस शेयर दिया और ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर दिया। Market price of company share दे रखा है एक सौ दस।
और डिविडेंड दे दिया है दस, और ये क्या शब्द लिखा है, एक्सपेक्टेड, मतलब क्या हो जाएगा डी वन। और द डिविडेंड ग्रोथ रेट कितना दिया है, छः परसेंट। अगर कंपनी जो है टैक्स रेट है फिफ्टी परसेंट, तो आप बनाइए weighted average cost of capital. अब सवाल ये है कि मार्केट वैल्यू की बुक वैल्यू।
वैल्यू दोनों से।
<laughs> लॉजिकल ज्यादा मालूम है क्या है, मार्केट वैल्यू। नहीं, लॉजिक तो मार्केट वैल्यू है ना यार, इसलिए मार्केट वैल्यू ज्यादा अच्छा है।
क्योंकि मार्केट प्राइस दी है।
मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, क्योंकि जब मैं आपसे पैसे उठाता हूँ और जो कॉस्ट निकलना आता है ना, मार्केट प्राइस के हिसाब से निकलता। आप जो पैसे लगाते हो उसके हिसाब से लगाओगे ना, तो कॉन्सेप्चुअल लॉजिकली मार्केट वैल्यू ही है। कभी भी डब्ल्यू एस सी सी निकालना है तो किसके हिसाब से निकालोगे, मार्केट वैल्यू। जब आप फाइनल में जाओगे, अभी आपको बुक वैल्यू से ही निकालना। कॉन्सेप्चुअल क्या होता वो मैंने बता दी। तो पहले क्या निकालोगे, के फिफ्टीन पॉइंट जीरो। प्रेफरेंस शेयर के विषय में कुछ है नहीं है, तो टेन का टेन ही। और डिबेंचर का मार्केट प्राइस दिया है ना, नहीं दिया है, थ्री परसेंट आ गया डिबेंचर, और बुक वैल्यू से ही बनाना है। आप, आप मैंने बहुत कुछ बोला था आगे। <laughs> मैंने याद कहा कॉन्सेप्चुअल वो सही है मार्केट वैल्यू, क्योंकि फाइनल में कोई भी पढ़ाएगा ना आपको बोलेगा मार्केट, लेकिन आईसीआई CA Inter में बुक वैल्यू से ही बना। क्वेश्चन में कुछ ना, हाँ जी बुक वैल्यू से, हाँ आपने सही कहा था। इलेवन पॉइंट इधर वाला मैं पढ़ूँगा तभी पढ़ोगे या खुद से पढ़ने की हिम्मत? पढ़ो पढ़ो।
हाँ एक बार मैं पढ़ दूं question. Assuming that in order to finance an expansion plan, कितने रुपए की जरूरत है आपको? दस लाख। और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? Fourteen percent. तो इस दस लाख के लिए केडी निकालना पड़ेगा, I one minus tax करके निकालेंगे। What will be the company revised revised weighted average cost of capital? क्यों बोल रहा है रिवाइज्ड? क्योंकि भाई ये तो था, ये तो था, ये तो था, और एक आ गया, और क्या नाम लिखोगे उसको आप? फोर्टीन परसेंट डेट। और ये कितना जाएगा फोर्टीन परसेंट डेट? दस लाख। तो इसका केडी निकालना पड़ेगा, और इसका केपी ऑलरेडी निकला हुआ है, और केडी में भी तो कोई चेंज नहीं हो रहा है, लेकिन और एक चीज में चेंज हो जाएगा, केई में चेंज हो जाएगा। It means वापस आपको टेबल बनाना पड़ेगा, ये भी रहेगा, ये भी रहेगा, ये एज it is रहेगा, बस इसमें और क्या जाएगा? डेट। अमाउंट लिख देना, के निकालना पड़ेगा क्योंकि उसमें चेंज हो रहा है, बाकी तो केपी सेम रहेगा और पुराना वाला केडी और नया वाला केडी आपको निकालना पड़ेगा। तो करेगा तो काम। सबसे पहले के निकाल लेते हैं। हाँ, डिविडेंड कितना था यार? दस था, अब बारह ले लेना, तो बारह पी वन और पी जीरो कितना हो जाएगा? एक सौ पाँच। पहली बात, क्या डेट के बढ़ने से शेयर का प्राइस गिरता है? डेट के बढ़ने से क्या शेयर का प्राइस गिरता है? मेरे पास, मैं ना शेयर इश्यू कर रहा था, ठीक है, पहले दस लाख का उधारी था और उधारी बढ़ा लिया, क्या मुझ पे विश्वास करोगे?
नहीं।
पूरी सीधा मत बोला कर, नहीं करोगे, नहीं करोगे, ठीक है। तो इससे ना शेयर का प्राइस डाउन होता है, रिस्क बढ़ता है ना यार, तो प्राइस कम होता है। तो बारह डिवाइडेड बाई कितना होगा? एक सौ पाँच। ग्रोथ के लिए कुछ सीन है क्या? पॉइंट जीरो। तो नया के सेवेंटी।
ठीक है। और इसके अलावा हमारा केपी तो एज इट इज़ रहेगा, कितना था? टेन परसेंट। और केडी जो डिबेंचर वाला था वो भी सेम रहेगा, सिक्स परसेंट आया था ना यार। और नया वाला केडी आपको निकालना, नया वाला केडी निकालना पड़ेगा। नया जो डेट है वो कितने परसेंट के हिसाब से? फोर्टीन। तो fourteen one minus point five तो कितना आ गया? सेवन। ठीक, फाइनल आंसर टेन पॉइंट सिक्स।
Point six
अब डब्ल्यू एस सी सी निकालते हैं। डब्ल्यू एस सी सी कुछ ना बोला है तो किसके हिसाब से? बुक वैल्यू। कुछ ना बोला तो बुक वैल्यू। अभी नामकरण कर देंगे इधर, इक्विटी शेयर कैपिटल हो गया और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल हो गया और क्या हो गया? डिबेंचर हो गया और इसके अलावा क्या आ गया? लोन हो गया, डेट कितना कितना था? दस लाख, चार लाख, छः लाख, दस लाख। फिर वेट आ जाएगा और फिर स्पेसिफिक कॉस्ट निकला और फिर वेट इनटू गड़बड़ आ रहा है। टेन पॉइंट सिक्स सेवन, कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक होगा होगा।
point six six eight
फाइनल आंसर आया है ten point six six, revise W S C. अब पहले डब्ल्यू एस सी सी क्या था?
eleven point three four five
Ten eleven point three.
Ten point five five
Ten point six.
Ten point six six
Five.
ten point five six.
five five eight, हम तीन लिए इस वजह से, ठीक है, चल जाता। होमवर्क थर्टी सेवन, क्या ये क्वेश्चन देखा देखा लग रहा? Thirty nine, equity share capital book value और मार्केट वैल्यू है, प्रेफरेंस शेयर्स है, ग्यारह परसेंट डिबेंचर है, रिटर्न अर्निंग नहीं दिया है, करंट मार्केट प्राइस दिया है।
ये क्वेश्चन अभी नहीं बनेगा, ये क्वेश्चन अभी नहीं, क्योंकि पर्सनल इनकम टैक्स दे रखा है। तो मुझे बताओ डिविडेंड पे टैक्स, चलो वो, वो बात अधूरी थी शायद, हाँ इसीलिए मैं वही पूछने वाला था। अब बता दो, कंपनी जो डिविडेंड देती है आपको, उस पे आपको टैक्स लगता है कि नहीं? हाँ, आपको जो डिविडेंड मिल रहा है।
हम्म लगेगा।
हाँ, पहले कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स हुआ करता था, क्या शेयर होल्डर पे करेंगे
पहले का
अभी? हाँ हाँ सही में डिविडेंड पे टैक्स है ना यार, इसलिए तो, इसलिए यहाँ शेयर होल्डर पर्सनल टैक्स आया है, उसका यूज है। अभी नहीं, अभी आगे बढ़े, पहले जो बन सकता है पहले वो कर लेते। कॉन्सेप्ट अभी समझने की, अ, स्थिति में नहीं हो आप लोग भी, मैं समझ सक रहा हूँ। पहले कॉन्सेप्ट पे नहीं, हम जो बन सकता वो कर लेते। क्या ये क्वेश्चन सिर्फ कैलकुलेटर से हो सकता है? मान लो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, पचास लाख का इक्विटी है, दस परसेंट प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दस लाख का है, बारह परसेंट डिबेंचर तीस लाख का है, के ई दे दिया है, टैक्स का रेट दे दिया, डब्ल्यू सी सी। कोई बात नहीं, कॉपी में कर लो। पाँच नौ नंबर, नौ मिनट का टाइम है, ऐसा नहीं है। हाँ जी बहुत होता है। पाँच नंबर का क्वेश्चन आया हुआ है, हाँ आराम से कर लो।
Zero six.
Twelve point एक आंसर आया है, ट्वेल्व पॉइंट जीरो।
केई कितना है भाई? केई कितना है? केई फोर्टीन पॉइंट सेवन है। केपी टेन और फिर वेट से मल्टीप्लाई कर दो। आ गया? Twelve point zero six. Final answer? ठीक ठीक ठीक। ओह, क्वेश्चन कैसे खत्म? तो होमवर्क है इतने क्वेश्चन?
तीन पहले।
हाँ तीन पहले से। अब बहुत सारे हाँ बाकी क्वेश्चन तो यार ऐसे कैलकुलेटर से बन जाएंगे इसमें से, आप भी जानते हो। एक घंटे का काम है आपका, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको। बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर नहीं है तो प्लीज़ ग्रुप में आप मैसेज करोगे एक बार। तो मैं क्लास ओवर कर रहा हूँ, थोड़ा सा जल्दी ओवर कर रहा हूँ। बाकी तो अगर क्लास और रखना चाहते हो तो होमवर्क कर लो यहाँ बैठ के।